नमस्कार, हाल ही में टाटा के तरफ से Tata Neu एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, जो कि Tata Neu एक यूपीआई एप्लीकेशन है। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि Tata Neu UPI एप्लीकेशन को कैसे यूज करेंगे और किस तरह से यहाँ पे बैंक अकाउंट को ऐड करके मनी ट्रांसफ़र करेंगे और किस तरह से यहाँ पे आप अपना क्यूआर कोड देख सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके आप यहाँ पे डायरेक्ट आ जाएंगे प्ले स्टोर में और इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लेंगे Tata Neu को। चलिए हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, मेरा इंस्टॉल हो चुका है। और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे लोगो खुल जाएगा Tata Neu का, जैसे कि शॉप, ईट, ट्रेवल्स, उसके बाद अर्न रिवार्ड, सिंपली your payments. तो आप यहाँ पे आसानी से पेमेंट भी कर सकते हैं। Let's start पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए मोबाइल नंबर यहाँ पे आप इंटर करेंगे। हम यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कर देते हैं और ये रेफरल कोड आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए गेट ओटीपी पे आप क्लिक करें।
रेफरल कोड वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
चलिए हम यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए जो मोबाइल नंबर आप दिए हैं उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा, ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद ईमेल आईडी इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए सारा कुछ इंटर कर चुके हैं। उसके बाद let's go पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लोकेशन का परमिशन दे देंगे। एक्सप्लोर पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे Tata Pay का होम पेज आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए सिंपल यहाँ पे इंटरफेस बनाया गया है, आप बहुत ही आसानी से क्लिक में किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे UPI Use करेंगे, किस तरह से बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे, सारा कुछ इस वीडियो में आपको कवर करने वाले हैं।
तो Tata Pay पे क्लिक करेंगे तो चलिए हम Tata Pay पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए आपको यूपीआई सर्विस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे यूपीआई सर्विस में यहाँ पे देखिए बैंक अकाउंट ऐड ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ऐड बैंक अकाउंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऑप्शन। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपका सिम है उस बैंक में लिंक है उसको आप क्लिक करेंगे, जिससे मेरा एक नंबर है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और सेंड एसएमएस पे हम क्लिक कर देंगे ताकि जो भी मेरा इस सिम से बैंक अकाउंट लिंक होगा वो यहाँ पे एसएमएस वेरिफिकेशन कर लिया जाएगा। तो चलिए मेरा यहाँ पे देखिए एसएमएस वेरिफिकेशन हो रहा है। एसएमएस वेरिफिकेशन होने के बाद आप कौन से बैंक का खाता है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। जो है paytm पेमेंट बैंक है तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आ चुका है मेरा account number, IFSC code, saving account. तो यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। के बाद बैंक अकाउंट यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अगर आपका दो बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है, अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, ये थ्री डॉट है ना, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए डिलीट अकाउंट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट जो है डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे फाइनली एक ही अकाउंट बचा। तो अगर आप किसी और यूपीआई एप्लीकेशन यूज करते हैं तो आपका यूपीआई पिन जो उस एप्लीकेशन में बना है वही रहेगा, हालांकि आप चेंज कर सकते हैं।
तो चेंज कैसे करना है या कैसे अगर आप नया दोबारा बनाना चाहते हैं, कैसे बनाएंगे यूपीआई पिन Tata Neu से, तो थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए चेंज यूपीआई पिन है, रीसेट यूपीआई पिन है। तो चलिए हम यहाँ पे जो है चेंज यूपीआई भी पिन कर सकते हैं और रीसेट यूपीआई पिन भी कर सकते हैं। तो चलिए हम रीसेट यूपीआई पिन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए डेबिट कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट यहाँ पे इंटर करेंगे। वैलिडेट जो आपका मंथली और एक्सपायरी ईयर होता है वो यहाँ पे इंटर करेंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे ऑटोमेटिक हो जाएगा फिल। इसके बाद जो आप पिन बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चार डिजिट का या छः डिजिट का आप सेट करेंगे। सभी बैंक के अलग अलग होता है, तो कंफर्मेशन में आप वही पिन देंगे। इसके बाद राइट वाले निशान पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे यूपीआई पिन बन जाएगा। यूपीआई पिन बनने के बाद यहाँ पे देखिए अगर बैलेंस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना यूपीआई पिन इंटर करेंगे तो आप Tata Neu ऐप से जो है बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए राइट वाले निशान पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा जो है बैलेंस है छः सौ बयालीस रुपया सत्ताईस पैसा है यहाँ पे दिखाया जा रहा है। इसके बाद स्कैन एंड पे करके भी आप किसी को पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि अलाउ कर देंगे। और यहाँ पे आप कोई भी क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं या नहीं तो आपके गैलरी में पड़ा हुआ है तो उसको आप इजीली से अपने फाइल में सेलेक्ट करके जो है उसको क्यूआर कोड को जो है आप ले सकते हैं और स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको लाइव ही आपको दिखा देते हैं न्यू एप्लीकेशन से। तो यहाँ पे देखिए अमाउंट यहाँ पे इंटर करना है, तो चलिए हम यहाँ पे दस रुपया इंटर कर देते हैं आपको दिखाने के लिए। दस रुपया यहाँ पे इंटर करेंगे और यहाँ पे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम यूपीआई पिन इंटर करेंगे और यहाँ पे हम पे कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पेमेंट ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। रिक्वेस्ट मनी कर सकते हैं, सेंड मनी कर सकते हैं, चेक बैलेंस कर सकते हैं, अकाउंट ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। अगर आपको चेक बैलेंस करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, अकाउंट ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे ऐड अकाउंट पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर, फिर confirm account number, IFSC code, आप यहाँ पे होल्डर नेम दे सकते हैं, अकाउंट होल्डर नेम। उसके बाद मोबाइल नंबर ऑप्शनल है, दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। सारा डिटेल इंटर करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बीस रुपया हम भेजना चाहते हैं, वो बीस रुपया इंटर करके और यूपीआई पिन डाल के आप यहाँ पे देखिए पेमेंट कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन मेरा सक्सेसफुल हो चुका है।
चेक बैलेंस है उसके नीचे एक बटन है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, यूपीआई सेटिंग आपको मिल जाता है, क्यूआर कोड मिल जाता है। तो चलिए हम यहाँ पे यूपीआई सेटिंग पे क्लिक करेंगे और ऐसा करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं माई क्यूआर कोड का ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये आपका क्यूआर कोड यहाँ पे निकल जाएगा, जनरेट हो जाएगा। अगर आप अमाउंट का क्यूआर कोड बनाना चाहते हैं जैसे कि निन्यानवे रुपये सौ रुपये का, तो वो अमाउंट यहाँ पे इंटर करेंगे। तो चलिए हम निन्यानवे रुपये का क्यूआर कोड बनाना चाहते हैं, कंफर्म पे क्लिक कर देंगे और ये क्यूआर कोड को भी स्कैन करेगा तो निन्यानवे रुपया ही आपको पे कर पाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए ये क्यूआर कोड तो जनरेट हो गया। यहाँ पे बैंक अकाउंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दूसरा कोई बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हैं। अगर आपको यूपीआई पेमेंट हिस्ट्री देखना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे यूपीआई पेमेंट हिस्ट्री दिखा दिया जाएगा स्टेटमेंट। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैनेज बेनिफिशरी आप ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे ब्लॉक कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको डी रजिस्टर यूपीआई मिल जाता है तो आप अपने यूपीआई को डी रजिस्टर भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं।
इसके बाद अगर आपका कोई कार्ड है सेव करके जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐड कार्ड पे क्लिक करेंगे और कार्ड का यहाँ पे नाम इंटर करेंगे और यहाँ कार्ड नंबर, उसके बाद एक्सपायरी डेट एंड ईयर करके आप कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं।
तो आप भी इस तरह से Tata Pay UPI एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा सकते हैं। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।